हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे टमाटर का सूप, जिसमें ना तो हम कॉर्न स्टार्च का यूज़ करेंगे और ना ही क्रीम डालेंगे। फिर भी ये सूप बिल्कुल थिक रेस्टोरेंट स्टाइल बनेगी। सर्दियों का मौसम चल रहा है तो गर्मा गर्म सूप बनाइए, खुद भी पीजिए और फैमिली को भी पिलाइए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं टमाटर का मज़ेदार सूप। टमाटर का सूप बनाने के लिए मैंने लिया है पाँच मीडियम साइज़ के टमाटर, पाँच कली लहसुन के, एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक मीडियम साइज़ का प्याज और कुछ डंठल धनिया के। सबसे पहले सारी सब्जियों को रफली चॉप कर लेंगे। उसके बाद एक कढ़ाई को गैस पे गर्म होने के लिए रख देंगे। उसमें वन टीस्पून के करीब ऑयल डालेंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा तो उसमें कटे हुए अदरक और लहसुन डाल देंगे। अदरक और लहसुन को एक मिनट के लिए भून लेंगे। फिर इसमें कटे हुए प्याज डाल देंगे। प्याज को हल्का गुलाबी होने तक भून लेंगे। प्याज हल्का गुलाबी हो गया है। अब इसमें कटे हुए टमाटर डाल देंगे। सारी सब्जियों को एक बार चला लेंगे। धनिया के डंठल भी डाल देंगे। धनिया के डंठल से सूप का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एक बार सारी सब्जियों को चला लेंगे। अब कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। एक छोटी चम्मच नमक डालेंगे। एक छोटी चम्मच चीनी डालेंगे। चीनी टमाटर की खटास को बैलेंस करेगा। दस से बारह साबुत काली मिर्च डाल देंगे। एक तेज़पत्ता डाल देंगे। साथ में आधी छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे। इससे सूप का कलर बहुत अच्छा आएगा और ये तीखा भी कम होता है। बस सारी सब्जियों को एक बार फिर से चला लेंगे। और ढककर टमाटर के गलने तक पकने दें। बीच बीच में सब्जियों को चलाते रहें। आप देख सकते हैं हमारे टमाटर अच्छे से गल गए हैं। बस अब इसमें दो कप के करीब पानी डाल देंगे। एक बार अच्छे से मिला देंगे और एक उबाल आने देंगे।
आप देख सकते हैं उबाल आ गया है। अब ढककर 10 से 12 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकने दें। करीब 10 से 12 मिनट हो गए हैं। अब देख सकते हैं सारे टमाटर अच्छे से गल चुके हैं। बस गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम सूप में डालने के लिए टेस्टी सा क्रोटन बना लेते हैं। क्रोटन बनाने के लिए मैंने दो स्लाइस ब्रेड की ली है। सबसे पहले ब्रेड के कॉर्नर्स काट लेंगे। उसके बाद ब्रेड को छोटे छोटे क्यूब्स में काट लेंगे। ब्रेड का जो croutons है वो नॉर्मली फ्राई करके बनाया जाता है, लेकिन आज हम इसको बहुत कम तेल और butter में सैलो फ्राई करके बना रहे हैं। अब एक पैन को गैस पे गर्म होने के लिए रखेंगे। इसमें एक टेबल स्पून के करीब butter डाल देंगे। थोड़ा सा तेल डाल देंगे ताकि butter जले ना। Butter जब मेल्ट हो जाएगा तो इसमें ब्रेड के पीसेस डाल देंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसको लो मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। या तब तक पकाएंगे जब तक ये एक तरफ से क्रिस्पी ना हो जाए। बस पलट देंगे। थोड़ा सा ऑयल या butter डाल देंगे ताकि ये दूसरी तरफ से भी अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। थोड़ा सा सॉल्ट स्प्रिंकल कर देंगे। साथ में थोड़ा सा black papper powder डाल देंगे और थोड़ा सा मिक्स हर्ब स्प्रिंकल कर देंगे। एक बार अच्छे से मिला लेंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। हमारे ब्रेड के croutons बन के तैयार है, इसको अलग रख देते हैं। अब हमारा सूप ठंडा हो गया है, इसको छान लेते हैं। इसमें से तेज पत्ता को अलग कर देंगे और टमाटर को मिक्सर ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। बहुत जन इसको हैंड ब्लेंडर की मदद से ब्लेंड भी करते हैं या फिर ऐसे ही छान लेते हैं, लेकिन उसमें वेस्टेज बहुत ज़्यादा होता है। इस तरह से ग्राइंड करने से वेस्टेज बहुत कम होता है। अब स्पून की मदद से दबा दबा के इसके सारे पल्प निकाल लेंगे।
आप देखेंगे लास्ट में बहुत थोड़ा सा ही वेस्टेज हुआ है। इसमें बस बीज और टमाटर के छिलके होंगे। इसको डिस्कार्ड कर देंगे। बस एक कढ़ाई को वापस से गर्म होने के लिए रख देंगे। उसमें एक चम्मच के करीब butter डाल देंगे। थोड़ा सा तेल डाल देंगे ताकि butter जले ना। Butter जब मेल्ट हो जाएगा तो सूप को इसमें डाल देंगे। आप देख सकते हैं हमारा सूप अभी इतना गाढ़ा लग रहा है।
बहुत जन सूप का कलर अच्छा करने के लिए इसमें फ़ूड कलर डालते हैं।
वो थोड़ा सा अनहेल्दी हो जाता है। मैं जो सूप बना रही हूँ इसका कलर बिना फूड कलर डाले भी बहुत अच्छा आएगा। यदि आपको सूप बहुत ज़्यादा गाढ़ा लगे तो सूप में हमेशा गर्म पानी ही डालें। सूप में बॉईल आ गया है, बस पाँच मिनट के लिए और पका लेंगे। एक बार सूप को टेस्ट कर लें, आपको नमक मीठा कुछ भी कम लगे तो आप इस स्टेज पे ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें थोड़ा सा नमक और ऐड कर रही हूँ। साथ में वन फोर्थ छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर ऐड कर रही हूँ और one tablespoon tomato sauce add कर रही हूँ, जो बिल्कुल ऑप्शनल है। लेकिन टोमेटो सॉस डालने से सूप का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। लेकिन आप बिल्कुल हेल्दी खाना चाहते हैं तो टोमेटो सॉस ना डालें। बस गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, हमारा सूप बनकर तैयार है। बस सूप को एक बॉल में सर्व कर लेते हैं। हमने सूप में बिल्कुल भी क्रीम नहीं डाला है तो बस ऊपर से थोड़ा सा क्रीम से गार्निश कर देंगे। साथ में थोड़े से croutons डाल देते हैं। तैयार है हमारा सर्दियों में पीने के लिए गर्मा गर्म हेल्दी tomato soup. यदि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.